दोस्तों, आज महाशिवरात्रि है, तो महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व पर आप सभी दर्शकों को मेरा सादर नमस्कार। दोस्तों, आज ही के दिन भगवान भोलेनाथ जी का विवाह हुआ था और आज ही के दिन भगवान भोलेनाथ निराकार रूप से साकार रूप में प्रकट हुए थे। लोगों का भी ऐसा मान्यता है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ तांडव करते हुए संपूर्ण सृष्टि का अंत करते हैं। दोस्तों, ऐसा भी कहा गया है कि महाशिवरात्रि के दिन जो भी भक्त अगर भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए औषधि धारण करते हैं, उन पर हमेशा भगवान भोलेनाथ मेहरबान होते हैं। दोस्तों, देवी देवताओं के उपस्थित रहने का अनेक स्थान है, अनेक प्रकार के साधन कहे गए हैं जिसमें देवी देवता वृक्षों पर वास करते हैं। जैसे कि भगवान भोलेनाथ बेल के वृक्ष पर वास करते हैं, धतूरे की जो, धतूरे के जो पौधे हैं उस पर वास करते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैंने दो वीडियो को अटैच करके रखा है कि भैया अगर धतूरे की जड़ पहने तो क्या चमत्कार होता है और अगर बेल की जड़ पहने तो जीवन में क्या चमत्कार होने लगता है। ये जानकारी दोस्तों आज की इस वीडियो में बताया हूं। दो पार्ट को एक वीडियो में मैं जोड़, जोड़ दिया हूं, कंबाइन कर दिया हूं, तो ये वीडियो ध्यान से देखना। और दोस्तों जब इसका लाभ जानेंगे स्वयं आप जो है कल से ही धतूरे की जड़ या फिर बेल की जड़ अवश्य पहनना शुरू कर देंगे। ये सोने पे सुहागे होते हैं दोस्तों, आपकी किस्मत चमका सकते हैं, भाग्य बलवान कर सकते हैं। साथ ही साथ भगवान भोलेनाथ माता पार्वती सदा कृपा बरसाती हैं। तो दोस्तों ये वीडियो ध्यान से देखिए। दोस्तों वनस्पति शास्त्रों के अनुसार जो काला धतूरा है ये बहुत ही पावरफुल चीज है। आज की जो वीडियो है काला धतूरा की जड़ पहनने के फायदे के बारे में है। देखिए, धतूरे के पौधे स्वयं भगवान शंकर के ही स्वरूप हैं। ध्यान दीजिएगा, धतूरे के पौधे स्वयं भगवान शंकर के ही स्वरूप हैं। काला धतूरा काल भैरव का ही स्वरूप है। काला धतूरा पर शनिदेव बसते हैं। माँ काली भी काला धतूरा पर निवास करती हैं। आपने जरूर देखा होगा, हम भगवान शंकर की जब पूजन पाठ करते हैं तो काला धतूरा की या फिर कोई सा भी धतूरा हो, उसके फल और पुष्प भगवान शंकर को जरूर चढ़ाते हैं और इसे भगवान शंकर भी ग्रहण करते हैं। भगवान शंकर को कोई भी मीठे मिष्ठान चढ़ाने की जरूरत नहीं। अगर कोई भी व्यक्ति सच्चे मन से काला धतूरा ही चढ़ा दे, उनके फल चढ़ा दे, पुष्प चढ़ा दे, तो भगवान शंकर स्वीकार कर लेते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि काला धतूरे में स्वयं साक्षात भगवान शंकर जी बसते हैं, माता काली की संपूर्ण शक्ति बसती है, आदि शक्ति स्वयं इस पर बसती है। दोस्तों काला धतूरा कोई साधारण पौधा नहीं है। इसके प्रयोग जानोगे तो बिल्कुल आप चौंक जाओगे। इसके प्रयोग जानने के बाद आप चौंक जाओगे, ये कोई साधारण पौधा नहीं है। और कल से ही काला धतूरा की जड़ पहनना शुरू कर दोगे। वैसे बहुत सारे लोगों ने, हमारे सब्सक्राइबर ने काला धतूरा की जड़ पहन करके रखे हैं और उन्हें लाभ भी मिल रहे हैं।
तो वनस्पति शास्त्रों के अनुसार काला धतूरा का प्रभाव उग्र माना जाता है। जैसे भगवान शनि के जो प्रभाव है, शनि ग्रह के प्रभाव है, मंगल ग्रह के प्रभाव हैं, ये उग्र माना जाता है। उसी प्रकार काला धतूरा की भी जो जड़ है, इसके प्रभाव भी उग्र माना जाता है। ये तत्काल फायदे दिखाते हैं, इसमें कोई देरी नहीं लगती, ये अपना जो फायदे हैं ये तत्काल दिखाते हैं। तो इस वीडियो को एक बार आपको पूरा जरूर देखना है। काला धतूरा की फायदा इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं। और हाँ, इस वीडियो को आधे बीच में छोड़ करके मत जाना। अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होते हैं और अधूरे ज्ञान से ना आपको फायदा मिलेंगे, ना आप किसी को बताएंगे उसको फायदा मिलेंगे। अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होते हैं। और ये मैं आप लोगों को जानकारी जनहित एवं जन कल्याण के लिए बता रहा हूं, अन्यथा इस प्रकार की जानकारी आप लाखों रुपए खर्च करेंगे फिर भी कोई नहीं बताने वाले, क्योंकि प्राचीन ज्ञान एक यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है। इसलिए मैं आप लोगों को इस प्रकार की जानकारी बताता हूं ताकि भारत भूमि से इस प्रकार के ज्ञान का धरोहर समाप्त न हो। हमारे चैनल का एक ही मकसद है, जनहित एवं जन कल्याण करना। और इस चैनल के अधिकतर कमाए गए पैसे भी गरीब एवं असहाय लोगों की सेवा में समर्पित होते हैं। तो इस वीडियो में बारी बारी से जाना लेते हैं काला धतूरा की जड़ पहनने के फायदे। आपको काला धतूरा न मिल पाए तो इसके स्थान पर आप कोई सा भी धतूरे की जड़ पहन सकते हैं, लेकिन कोशिश करें काला धतूरा की ही जड़ पहने। वैसे ढूंढने से काला धतूरा की जड़ आपको मिल जाएंगे। तो काला धतूरे की जड़ पहनने से शनि की कुप्रभाव, शनि की साढ़े साती और अढ़ैया तत्काल दूर होता है। बहुत से लोग नीलम रत्न धारण करते हैं काला जब शनि की साढ़े साती लग जाती है तब, लेकिन नीलम से भी जल्दी रिजल्ट काला धतूरा की जड़ देता है। शनि की पीड़ा को दूर करने में नीलम से भी जल्दी रिजल्ट काला धतूरा की जड़ देता है। इसे धारण करने के बाद शनि की कुदृष्टि नहीं लगती, शनि की कुप्रभाव समाप्त हो जाते हैं, शनि की पीड़ा दूर हो जाते हैं। यह भी माना जाता है काला धतूरे की जड़ पहनने के बाद शुक्र मजबूत हो जाते हैं, राहु केतु का पीड़ा भी दूर हो जाते हैं। अगर किसी को राहु और केतु की पीड़ा सता रहे हैं तो वो भी दूर हो जाते हैं। किसी को अगर रात में सर्प के सपने आते हैं, सांप के सपने आते हैं, या फिर अगर आपको पितृदोष लगे हो तो काला धतूरा की जड़ जरूर धारण करें। इसके पहनने के बाद पितृदोष दूर हो जाते हैं। मैं आप लोगों को वीडियो के आखिरी में इसके पहनने की कुछ नियम भी बताऊंगा, इस नियम का आपको पालन भी करना होगा। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिन्हें भूत प्रेत बुरी शक्ति बिल्कुल ही आए दिन सताते रहती हैं, परेशान हो जाती हैं, भूत प्रेत बाधा से हमेशा परेशान रहती हैं। तो जो लोग भूत प्रेत बाधा से बचना चाहते हैं, बुरी शक्ति से बचना चाहते हैं, या फिर जो लोग चाहते हैं कि भूत प्रेत उनके बाल भी बांका ना कर पाए, बुरी शक्ति उसे छू भी ना पाए, उसका तनिक भी अहित ना कर पाए, तो ऐसे व्यक्ति शनिवार के दिन काला धतूरा की जड़ काला कलर के कपड़े में लपेट करके जरूर पहने। बिल्कुल ये भूत प्रेत बाधा बुरी शक्ति से आपको हमेशा बचाएंगे, हमेशा ये रक्षा करेंगे।
दोस्तों, इसके जड़ धारण करने के बाद शरीर में आंतरिक ऊर्जा का प्रवाह होता है। किस प्रकार से आंतरिक ऊर्जा का प्रवाह होता है? जैसे कि अगर कोई व्यक्ति डरपोक हो तो ऐसे व्यक्ति साहसी बन जाते हैं। जैसे कोई व्यक्ति कमजोर हो तो ऐसे व्यक्ति बलवान बन जाते हैं। जिसके शरीर में अध्यात्म अध्यात्म गुण की कमी है, ऐसे व्यक्ति से धारण करते हैं तो उनके शरीर में अध्यात्म गुण बढ़ते हैं। दोस्तों, इसके फायदे अनेक हैं। अगर आप इसके जड़ धारण करते हैं तो ये नजर दोष, भूत प्रेत इसके जड़ पहनने के बाद बिल्कुल आपको छू नहीं पाते। भूत प्रेत इसके जड़ पहने हुए व्यक्ति से कोसों दूर भागते हैं, क्योंकि इसके अंदर में कुछ ऐसा ही चमत्कारी गुण पाए जाते हैं। क्योंकि इसके, चलिए मैं आप लोगों को इसके जड़ पहनने के बाद क्यों भूत प्रेत भागते हैं वो भी बता दूं। तो इसके जड़ पहनने के बाद भगवान शंकर की गण आपके साथ में हमेशा रहते हैं। ऐसा माना जाता है जो भी व्यक्ति काले धतूरे की जड़ पहने तो ऐसे व्यक्ति के साथ में भगवान शंकर के अर्थात शिवगण हमेशा साथ में रहते हैं, इसलिए भूत प्रेत आपसे नजदीक नहीं आते, अर्थात आपके पास में आने से डरते हैं। और अगर कोई भी व्यक्ति इस प्रकार के जड़ धारण की है और भूत प्रेत छूने का प्रयास करे तो भस्मा हो जाएंगे। तो आप अपने स्वयं की रक्षा के लिए, घर परिवार की जो सदस्य हैं आप उनकी रक्षा करना चाहते हैं तो इस प्रकार के काला धतूरा की जड़ जरूर पहने। और हो सके तो काला धतूरा की जड़ आप अपने घर के मुख्य द्वार पे काला कलर की कपड़े में बांध बांध दीजिए, बिल्कुल ही लपेट करके शनिवार के दिन सायंकाल के समय में बांध दीजिए। बिल्कुल ही आपके घर में भूत प्रेत बाधा प्रवेश नहीं कर पाएंगे। आपके घर में अगर कोई नजर दोष वाले व्यक्ति आए तो उनके सारे नजर दोष को खींच लेंगे और आपके घर में जो भी व्यक्ति आएंगे बिल्कुल ही सारे शक्ति को बाहर छोड़ते हुए शक्तिहीन आएंगे। तो ये आपके घर परिवार की भी रक्षा करेंगे और जो लोग आपको नुकसान पहुंचाने के लिए आ रहे हैं वो आपके बाल बांका भी नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, इसके जड़ में जो काला धतूरा है, इसके जड़ में अगर शनिवार के दिन दूध डाला जाए या फिर सरसों के तेल डाला जाए तो ये रुके हुए काम को पूरा करते हैं। या फिर सोमवार के दिन इसके जड़ में दूध डाला जाए तो आपके रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे। इसके जड़ को घिस करके तिलक लगाने से ये लोगों को वशीभूत करने का काम करते हैं। अर्थात आप अपने कार्य क्षेत्र में जा रहे हैं या फिर इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो इसके जड़ को घिस करके तिलक लगाइए और इंटरव्यू देने के लिए जाइए, बिल्कुल आप उसमें सफल होंगे। दोस्तों, काला धतूरा की जड़ पहनने से दैहिक, दैविक, शारीरिक और मानसिक ये सभी प्रकार के पीड़ा समाप्त हो जाते हैं। मैं सभी लोगों को कहना चाहूंगा, महंगे रत्न पहनने की जगह पे इस प्रकार की जड़ जरूर धारण करना चाहिए, क्योंकि रत्नों में मिलावट हो सकती है लेकिन जड़ में नहीं, क्योंकि आप इसे अपने स्वयं खन करके लाएंगे, इसके जड़ को आप स्वयं लाएंगे तो इसमें किसी भी प्रकार की मिलावट का डर नहीं रहता। दोस्तों, बड़े से बड़े शत्रु इसके धारण करने के बाद परास्ता हो जाता है, लोग सिर झुका लेते हैं। इसके पहनने के बाद कोई रत्न पहनने की जरूरत नहीं होती। ये स्वयं सभी रत्नों से श्रेष्ठ एवं फलकारी हैं। ये ग्रहों के अनिष्ट प्रभाव को दूर करता है। जिसने काला धतूरा का जड़ पहना है, जो भी व्यक्ति काला धतूरा की जड़ पहना है उसकी किस्मत चमक गया है।
कई लोगों में जल्दी प्रभाव दिखाता है तो कई लोगों में थोड़ा देरी से प्रभाव दिखाता है, लेकिन अपना प्रभाव दिखाता है। काला धतूरा की जड़ पहनने के बाद व्यक्ति में अध्यात्म उन्नति हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति धीरे धीरे धार्मिक बनना शुरू हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति की दिन दुगनी एवं रात चौगुनी तरक्की होना शुरू हो जाते हैं। जो लोग राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं और चाहते हैं कि सामने वाले उनसे सिर झुका करके बात करें या फिर राजनीतिक क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं, प्रगति को प्राप्त करना चाहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति भी काला धतूरा की जड़ जरूर धारण करें। जो व्यक्ति काला धतूरा की जड़ पहने होते हैं, ऐसे व्यक्ति हमेशा विजय रहते हैं। तो इस वीडियो में जानते हैं काला धतूरा की जड़ कौन पहन सकते हैं और कौन नहीं पहने। तो दोस्तों, सात वर्ष के ऊपर कोई भी महिला, पुरुष, युवा और युवतियां कोई भी धारण कर सकते हैं, लेकिन सात वर्ष के ऊपर होना चाहिए। और किसमें पहने तो चांदी की ताबीज में आप जो इसे धारण कर सकते हैं। चांदी की ताबीज मैं क्यों बोलता हूं, क्योंकि चांदी की ताबीज में प्रभाव जल्दी देखने को मिलते हैं। आप चाहे तो आप इसे कोई सा भी ताबीज में पहन सकते हैं, लेकिन कोशिश करना चांदी की ताबीज में इसका प्रभाव तीव्र होता है। और किस दिन पहने तो शनिवार और बुधवार के दिन आप जो है काले रस्सी के साथ में आप इसे धारण कर सकते हैं। इसके पहनने की कुछ नियम है। इसे पहनने के बाद मरे व्यक्ति के घर में, मरे व्यक्ति के घर में जहां पे किसी का डेथ हुआ हो उस घर में आपको नहीं जाना है। दाह संस्कार के लिए आप जा रहे हैं तो मरघट में इसे पहन करके नहीं जाना है, नहीं तो इसके प्रभाव समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, इसी के साथ प्रसूता स्त्री, अर्थात जिस स्त्री ने अभी अभी बच्चे जन्म दिए हैं या फिर पांच दिन नहीं हुआ है, तो उसके कक्ष में आपको इसे पहन करके नहीं जाना, प्रवेश नहीं करना, अन्यथा इसके प्रभाव समाप्त हो जाते हैं। इसी के साथ जो व्यक्ति काला धतूरे की जड़ धारण करते हैं, ऐसे व्यक्ति को शनिवार के दिन शराब और मांस का सेवन बिल्कुल ही नहीं करना है। इसके पहनने से पहले क्या करें तो कुछ इसके पहनने से पहले नियम है। पांच अगरबत्ती के आपको धुएं दिखाना है और इसे चांदी की ताबीज में भर करके पहन लेना है। आप चाहते हैं चांदी की ताबीज खरीदने में समर्थवान नहीं है तो काले कलर के कपड़े में बांध करके भी आप इसे पहन सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको काले धतूरा की जड़ चाहिए तो मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, आप यहां पे जा करके आप हमारे साइट से काला धतूरा की जड़ खरीद सकते हैं। बिल्कुल ये आपको हमारे साइट से पूजन पाठ एवं जागृत किए हुए काले धतूरे की जड़ मिलेंगे और हमने आप सभी लोगों के लिए कॉस्ट भी बहुत ही कम रखे हैं। आप इसे धारण करते तो आपको बहुत सारे और भी लाभ मिलेंगे। आप स्वयं कल्पना करके देखें ये आपको धारण करने के बाद कहां से कहां ले जाएंगे, आपके प्रगति को इतना ज्यादा बढ़ा देंगे जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। तो अगर आप ऑनलाइन खरीदना चाहते तो हमारे साइट में जाकर के भी प्राचीन ज्ञान डॉट इन इस साइट पे जाकर के भी खरीद सकते हैं।
दोस्तों ये थे काले धतूरे जड़ पहनने के फायदे के बारे में। अब चलिए दोस्तों इसी वीडियो में बताना चाहूंगा, अगर आप जो हैं बेल के जड़ धारण करते हैं तो आपके जीवन में क्या चमत्कार होना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों जो बेल के जड़ है ना, ये तुलसी के पौधे की तरह ही बहुत ही ज्यादा पवित्र माना जाता है। और दोस्तों एक बात सभी लोगों को बता दूं, कभी भी अगर आप रुद्राक्ष लेते हैं तो वह रुद्राक्ष भद्राक्ष हो सकता है। तुलसी की जड़ आप लेते हैं तो कोई इसमें मिलावट कर सकते हैं, लेकिन अपने हाथ से अगर आप बेल की जड़ उखाड़ करके धारण करें तो इसका 100% ओरिजिनल होने की संभावना होती है और हमेशा शुद्ध चीज ही जल्दी रिजल्ट देते हैं दोस्तों, जल्दी प्रभावी होता है। तो आइए इसके बारे में मैं कुछ अच्छे अच्छे जानकारी बता दूं, फिर इसके लाभ बताऊंगा। हमें बेल वृक्ष के वैसे प्राय सभी लोगों को कहना चाहूंगा, बेल वृक्ष की जड़ जरूर पहनना चाहिए। अब ये क्यों पहनना चाहिए, इसके पहनने से क्या फायदा मिलते, सारे जानकारी आई इस वीडियो में जानते हैं। सर्वप्रथम जो ज-, तो जानते हैं कि आखिर बेल वृक्ष हमारे लिए क्यों उपयोगी है, हमारे लिए क्यों उत्तम है। तो हमारे शास्त्रों में लिखे हैं कि बेल के वृक्ष, बेल के वृक्ष रुद्राक्ष के वृक्ष से भी बहुत ही पावरफुल है। बेल के वृक्ष तुलसी के भी वृक्ष से बहुत ही पावरफुल है। दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, बेल वृक्ष के बारे में यह भी कहा जाता है, दर्शनम बिल्व पत्र से स्पर्शनम पापनाशनम, अर्थात बेल वृक्ष के दर्शन मात्र से पाप दूर हो जाते हैं और स्पर्श करते हैं तो साक्षात आप बेल वृक्ष को स्पर्श नहीं करें बल्कि बाबा भोलेनाथ को स्पर्श कर रहे हैं। बेल वृक्ष को स्पर्श करते हैं तो सभी प्रकार के ये पापों को, कष्टों को, दरिद्रता को दूर करते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार बेल के वृक्ष माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ है। चूंकि ऐसा माना जाता है कि इसके जड़ में ब्रह्मदेव, मध्य भाग में भगवान विष्णु तथा संपूर्ण हिस्सों में भगवान शिव का वास माना जाता है। इसलिए यह भी कहा जाता है कि सोमवार के दिन बेल के पत्र को नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि सोमवार के दिन भगवान शिव इस वृक्ष में जागृत अवस्था में रहते हैं, जागृत रूप में रहते हैं। तो वास्तव में हमें बेल वृक्ष की जड़ क्यों पहनना चाहिए, इसके जड़ किन्हें धारण करना चाहिए, किन्हें नहीं धारण करना चाहिए, आइए सारे जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। इससे पहले सभी लोगों को कहना चाहूंगा, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखना। चलिए मैं आप लोगों को सर्वप्रथम बेल वृक्ष की कुछ महत्व बता दूं। तो बेल पत्र के वृक्ष में लक्ष्मी जी का वास माना जाता है। इसकी पूजा करने से कोई व्यक्ति अगर सोमवार के दिन शाम के समय में बेल वृक्ष की पूजा करते हैं, इसके जड़ में अगर गंगा जल है या फिर जो कच्चे दूध है, मीठे कच्चे दूध अगर चढ़ाते हैं तो दरिद्रता को ये दूर करते हैं।
दोस्तों, ये माना जाता है कि बेल के वृक्ष को घर में लगाने से, प्रतिदिन इनके दर्शन करने से पापों से भी मुक्ति मिलती है और जो व्यक्ति के घर में सुख, शांति, वैभव की कमी है तो ऐसे व्यक्ति के घर में सुख, शांति, वैभव सब कुछ प्राप्त होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, ये भी माना जाता है कि बेल के वृक्ष को घर में लगाने से ये वातावरण को शुद्ध करते हैं, क्योंकि भगवान शंकर को बेल के पत्र क्यों चढ़ा जाते हैं, इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। जब भगवान शंकर ने हलाहल विष को धारण किए, हलाहल विष को पिए, तो उसके गर्मी को भगवान शंकर बर्दाश्त नहीं कर पाए। तो वहां पे उपस्थित सभी देवी देवताओं ने एक वैद्य से उनका उपचार पूछा, तो वैद्य ने बोला कि आप जो है बेल के पत्र भगवान शंकर को खाने के लिए बोले। उसी टाइम से भगवान शंकर को जितने भी देवी देवता वहां पे उपस्थित थे उपस्थित थे सभी लोगों ने भगवान शंकर को बेल के पत्र चढ़ाए, उन्हें खाने के लिए बेल के पत्र चढ़ाए, क्योंकि बेल के पत्र विषाक्त पदार्थों को दूर करते हैं, शरीर से जो एक प्रकार के बोल सकते हैं जहर चीज है उसे निकालने का काम करते हैं। ये शरीर को शुद्ध करते हैं, मन को पवित्र करते हैं, सांप बिच्छू जैसे जहरीले जीव काटने उसके भी प्रभाव को दूर करते हैं। तो आइए हम जानते हैं कि इसके जड़ हमें क्यों पहनना चाहिए और इसके जड़ आप पहने लेते हैं, धारण कर लेते हैं तो आपके जीवन में क्या परिवर्तन आते हैं, आपके जीवन में क्या परिवर्तन देखने को मिलते हैं, आइए इस वीडियो में विस्तार से जानते हैं। सभी लोगों को कहना चाहूंगा इस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, पूरा देखना है। देखिए, प्राचीन ज्ञान एक यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है और आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे व्यूवर्स नहीं बल्कि आप हमारे परिवार के हिस्से। मैं हर दिन बोलता हूं, प्राचीन ज्ञान चैनल में हमारी इस वीडियो में व्यूज आए या ना आए, सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े, इससे हमें किसी भी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हमारे वीडियो को देख करके आप में से किसी एक भी व्यक्ति का भला होता है तो हम सोचते हैं कि आज यूट्यूब में आकर के जो जानकारी दे रहे वह ज्ञान हमारे सार्थक हुए। तो दोस्तों, जो लोग शनि से परेशान रहते हैं, अधिकतर 90% लोग जब शनि के साढ़े साती अढ़ैया या फिर पौनी दशा आ जाती तो लोग परेशान हो जाते हैं, इधर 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 उधर खूब भागते हैं, खूब झाड़ा फूका के चक्कर में लगते हैं, खूब ज्योतिषों के पास में जाते हैं, लेकिन उन्हें तनिक भी आराम नहीं मिलते। कई लोगों को तो आराम मिलते, लेकिन अधिकतर हमने देखे 70% लोगों को आराम नहीं मिल पाते। तो जो लोग शनि से परेशान है, शनि का मतलब क्या होता है? दुख, दरिद्र, आकस्मिक अभी के साथ में दुर्घटना हो जाना या फिर घर परिवार में कलह हो जाना, जो भी कार्य को करे उस कार्य में सफलता ना मिल पाना, यही शनि है। तो अगर आप इस प्रकार की पीड़ा को सह रहे हैं, भोग रहे हैं, तो आप शनि के साढ़े साती अढ़ैया से परेशान हैं। तो जो लोग बेल के जड़ धारण करते हैं, ऐसे व्यक्ति को शनि के साढ़े साती एवं अढ़ैया दशा परेशान नहीं करते। जो लोग सफल नहीं हो पा रहे हैं, लंबे समय से कुछ कार्य को सोच करके रखें और चाहते हैं कि उन्हें सफलता मिल जाए, सफल होना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति अगर बेल की जड़ पहने तो हर क्षेत्र में उनको सफलता मिलेंगे। जिस भी क्षेत्र में आप जाइए उस क्षेत्र में आपको सफलता मिलेंगे।
ऐसा भी माना जाता है बेल की जड़ शुक्रवार के दिन अगर संध्या के समय में पहना जाए, शुक्रवार के दिन संध्या के समय में अगर पहना जाए तो धन की प्राप्ति होता है, क्योंकि शुक्रदेव भगवान शंकर जी के परम भक्त हैं। और अगर दोस्तों शुक्रवार के दिन बेल की जड़ आप धारण करते हैं तो ना चाहते हुए भी शुक्रदेव को आपको धन धन दौलत सुख प्रदान करना पड़ता है, क्योंकि शुक्रदेव को धन का स्वामी कहा जाता है, सुख ऐश्वर्य का स्वामी कहा जाता है। यह भी माना जाता है जो व्यक्ति बेल की जड़ धारण करते हैं तो ऐसे व्यक्ति को काल सर्प दोष, पितृ दोष, गौ हत्या जैसे जो बड़ा दोष लगे हैं, पाप लगे हैं, पहनने मात्रा से दूर होते हैं। लेकिन इसके पहनने को कुछ नियम भी हैं। इसके जड़ को पहनने से पहले दूध में स्नान करा करके पहनना होता है। दोस्तों जो भी व्यक्ति बेल की जड़ धारण करते हैं, पहनते हैं, ऐसे व्यक्ति भगवान भोलेनाथ की कृपा के पात्र हो जाते हैं। भगवान भोलेनाथ स्वयं ऐसे व्यक्ति की रक्षा करता है। रुद्राक्ष से भी बहुत ही ज्यादा पावरफुल माने गए हैं बेल की जड़। अगर आप स्वयं की अध्यात्म उन्नति करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके अध्यात्म उन्नति हो, हर क्षेत्र में आपको तरक्की मिले, सफलता अब की कदम चूमे, तो बिल्कुल आप जो बेल की जड़ धारण करें। दोस्तों ये हमें दुर्घटना से भी बचाता है एवं नवग्रह के पीड़ा से भी हमें बचाने का काम करते हैं। लेकिन बेल की जड़ को धारण करने की कुछ नियम है। बेल की जड़ को चांदी में ही पहनना चाहिए। चांदी में क्यों पहनना चाहिए? क्योंकि चांदी को माता पार्वती का रज कहा जाता है। चांदी माता पार्वती की स्वरूप है और बेल के वृक्ष भी माता पार्वती की ही रूप हैं, क्योंकि माता पार्वती के पसीने से ही उत्पन्न हुआ है। दोस्तों इसके जड़ को पहनने से पहले दो घंटे के लिए गंगा जल में डुबा करके रखना होता है, फिर आप जो धूप दिखा करके पहन सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा, इसके अशुद्धि दूर करने के लिए आप इन्हें पंचामृत में स्नान कराइए। पंचामृत में जैसे कि गंगा जल, घी, दूध, शहद, इस प्रकार से आपको पंचामृत पांच प्रकार की चीज ले लेना है और फिर आपको इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए पंचामृत में डुबा करके रखना है। दूध, दही, घी, गंगा जल और शहद, इस प्रकार के पंचामृत में कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक डुबा करके आपको रखना है और धूप दिखा करके चांदी की ताबीज में डाल करके आपको इसे पहनना है, तो आपको बहुत लाभ मिलेंगे। जिस भी क्षेत्र में जाइए आपको तरक्की मिलेंगे, आपके दुश्मन आपके तलवे चाटेंगे, सफलता आपकी कदम चूमेंगी। जिस भी क्षेत्र में हाथ रखेंगे, अगर आप मिट्टी में हाथ रखेंगे तो मिट्टी आप, आपके लिए सोने जैसा हो जाएंगे। कहने का मतलब है कि जिस क्षेत्र में जाइए उस क्षेत्र में आपको सफलता मिलेंगे। दिन दुगनी रात चौगुनी आपके तरक्की होंगे बेल की जड़ पहनने के बाद।
अगर आप चाहते हैं बेल की जड़ हमसे खरीदना चाहते हैं तो हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। आप हमारे द्वारा जागृत किए हुए, संस्कारित किए हुए बेल की जड़ मंगवा सकते हैं। दो से तीन दिनों के बाद हमारे वेबसाइट प्राचीन ज्ञान स्टोर डॉट कॉम में आपको ये सारे चीज मिल जाएंगे। दोस्तों, हम काफी मेहनत करते हैं, काफी प्रयास करते हैं कि हमारे सब्सक्राइबर जितने भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं, सबका भला हो, सबका कल्याण हो, सब लोग धन दौलत से परिपूर्ण बने रहे, सबको सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति हो। हमारा एक ही मकसद है, जनहित एवं जन कल्याण करना। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी सर्वे निरोगमया, सभी सुख हो, सभी निरोग हो। आप चाहे तो स्वयं भी इसे जागृत करके पहन सकते हैं। एक माला कम से कम भगवान शंकर के नाम लेकर के आपको इसे जागृत कर लेना है, फिर आप इसे धारण कर सकते हैं, आपको उतना ही लाभ मिलेंगे। लेकिन हम इसे ब्राह्मणों से संस्कार करवाते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि बेल के जड़ के बारे में जो चमत्कारिक एवं दिव्य फायदे बताए हूं, ये आपके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो को आप अपने तक सीमित नहीं रखेंगे, जनहित एवं जन कल्याण के लिए इसे आगे जरूर शेयर करेंगे। हो सकता है आपके एक छोटे से शेयर किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। तो जनहित एवं जन कल्याण के लिए इसे आगे जरूर शेयर करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।